अब आपकी पहचान करवाते हैं उस प्रोग्राम से जो जल्द ही आपका बेस्टेस्ट फ्रेंड होने वाला है। ऐसा फ्रेंड जो आपको कुछ भी ड्रॉ करने की, कुछ भी पेंट करने की शक्ति दे सकता है। यहाँ तक कि आप फोटोज को भी टचिंग कर सकते हैं। इस प्रोग्राम तक पहुँचने का रास्ता तो वही है, पहले स्टार्ट में जाइए, फिर ऑल प्रोग्राम्स में जाइए, फिर एक्सेसरीज में जाना होता है। और अगर आपने ये प्रोग्राम बार-बार यूज़ करना है तो इसको डेस्कटॉप पे ले आइए। इस प्रोग्राम के चार, केवल चार ऑपरेशनल कंट्रोल होते हैं। अब सबसे पहले पेंटिंग बनाने के लिए ड्राइंग तो करना ही होता है, तो उसके लिए है टूल बॉक्स। फिर उसमें रंग भरने होते हैं, उसके लिए है कलर बॉक्स। अब टूल्स के होते हैं कई प्रकार, छोटा, बड़ा, मोटा, पतला, तो उनके लिए है ऑप्शन बॉक्स। और चौथा है मेन्यू बार। जैसे खाने की थाली में तरह-तरह के व्यंजन परोसे जाते हैं, इसी तरह पेंट की थाली में ये परोसे जाते हैं। अब हर खाने में चावल, रोटी, भाजी, दाल तो होती ही है। उसी तरह पेंट की थाली में है फाइल, एडिट, व्यू और हेल्प। हाँ, इस पार्टी में दो स्पेशल चीजें हैं, एक इमेज और एक कलर्स, जो दूसरे प्रोग्राम्स में नहीं मिलते। अब चलो हम देखते हैं कि हर टूल का किस किस काम के लिए और कैसे कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है। अब ड्राइंग में दो तरह की लाइनें होती हैं, एक सीधी और एक टेढ़ी। उसी तरह आपको वो टूल बॉक्स में नजर आएंगी।
आप जिसको क्लिक करेंगे, उसी तरह का काम आपका कंप्यूटर करेगा। अब लाइन मोटी है या पतली हो, वो आप ऑप्शन बॉक्स से सिलेक्ट कर सकते हैं। वैसे तो लाइन पेंसिल से ड्रॉ करते हैं, पर जब आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा तो आप सीधा पेंट ब्रश से भी ड्रॉ कर सकते हैं। पेंट ब्रश के साथ साथ आपको इरेजर भी मिलता है मिटाने के लिए, और अगर बहुत ही बड़ी भूल हो गई हो तो अंडू का यूज़ कर लीजिए।
वो आपको एडिट मेन्यू में मिल जाएगा।
पर ये याद रखना, अंडू पिछले दस स्ट्रोक्स को ही अंडू कर सकता है और टेक्स्ट में काम नहीं आता। अब लाइन की तरह से ब्रश भी मोटा छोटा आप ऑप्शन बॉक्स से सिलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपने पेंटिंग का कोई पार्ट रेक्टेंगुलर शेप में काटना है तो उसके लिए भी टूल है। आपने इरेगुलर शेप में काटना है तो उसके लिए भी टूल है। अब आपने भरना है रंग उसमें तो
एक बकेट भी है।
उसको रंग से भर लीजिए जो रंग आपको पसंद है, और जहाँ भरना है वहाँ उसको खाली कर दीजिए, यानी क्लिक कर दीजिए। और मज़े की बात ये कि एक ही टाइम में आप दो रंगों से काम कर सकते हैं, एक रंग लेफ्ट क्लिक से और एक रंग राइट क्लिक से। अब अगर आपने पिक्चर का कोई एरिया बहुत बड़ा करके उसमें बारीक बारीक काम करना है तो मैग्नीफायर का यूज़ कर लीजिए, वो भी उसी तरह से क्लिक करो और ऑप्शन बॉक्स में से जूम लेवल ले लो। एक मज़ेदार चीज़ है एयर ब्रश, जो स्प्रे करता है। जैसे होली में हम पिचकारी से रंग स्प्रे करते हैं, उसके लिए भी ऑप्शंस हैं, वो भी तीन तरह के स्प्रे हैं, आप उसको ज़रा ध्यान से देखो। अब पेंटिंग में आपने लिखना है अपना नाम, तो उसके लिए यूज टेक्स्ट है, उसको क्लिक करो। उसमें मोटे छोटे बड़े टेढ़े मेढ़े जैसे अक्षर जिस रंग में चाहें वो आप ले सकते हैं। अब जैसे रेक्टेंगल स्क्वायर आप ड्रॉ करते हैं, वैसे ही पॉलीगन ड्रॉ करने के लिए भी टूल है।
सर्कल ड्रॉ करने के लिए भी टूल है, एलिप्स ड्रॉ करने के लिए भी टूल है, राउंडेड ट्रायंगल के लिए भी टूल है, राउंडेड रेक्टेंगल के लिए भी टूल है, यानी राउंडेड कॉर्नर वाला। अब कलर बॉक्स में आप और वैरायटी चाहते हैं तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा मेन्यू में, जो आपको ले जाएगा एडिट कलर्स से कस्टम कलर्स में। अब आप डिफाइन करें कस्टम कलर्स तो आपके सामने होगा एक रेनबो जिसमें तरह तरह के रंग हैं। कितना ज़्यादा, कितना कम, कौन सा रंग, रेड, ग्रीन, ब्लू होना चाहिए, डार्क हो या लाइट हो,
वो सब आप पर निर्भर करता है।
उसको सिलेक्ट करके ओके ज़रूर कर दें, वरना वो आपकी कलर विंडो में रिफ्लेक्ट नहीं होगा। अब आप देखिए इमेज विंडो में क्या क्या है। आप इमेज को यानी पेंटिंग को फ्लिप कर सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं, कलर अदल बदल कर सकते हैं और तरह तरह के एक्शन आप ले सकते हैं। अब व्यू मेन्यू में जाके आप tool box, colour box, status bar, text tool bar
जो स्क्रीन पर आप देखना चाहते हैं।
वो आप टिक कर सकते हैं। जूम करना चाहें इमेज को या पिक्चर को तो जूम भी कर सकते हैं। अब देखो एडिट में क्या क्या हो सकता है। बहुत भूल हो जाए जैसे पहले बताया तो अनडू कर सकते हैं, अनडू को रीडू भी कर सकते हैं अगर आपको वो पसंद नहीं आया। आप पिक्चर में कट कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, पेस्ट कर सकते हैं, पूरी पिक्चर को ही कहीं ले जा सकते हैं कॉपी करके, या उसके पोर्शन को कर सकते हैं जो भी आप सिलेक्ट करेंगे। और तो और आप दूसरी किसी पेंटिंग या फोटोग्राफ्स को कॉपी अपनी पेंटिंग में कर सकते हैं। अब अगर आपने अपनी पेंटिंग को कंप्लीट समझ लिया है तो अब उसको सेव कर सकते हैं। उसके लिए जैसे हर प्रोग्राम में होता है, फाइल क्लिक करें, फाइल क्लिक करें तो ऑप्शन आएंगी, ऑप्शन आएंगी सेव, सेव एज वगैरह वगैरह। तो जैसे आप उसको सेव करना चाहें, जहां आप उसको सेव करना चाहें वहां उसको सेव कर दीजिए। जब आप अपनी पेंटिंग से भली प्रकार से संतुष्ट हो जाएं तो आप उसका प्रिंट भी निकाल सकते हैं।
अब हमने आपको कर दिया इंट्रोड्यूस पेंट प्रोग्राम से। आगे आप करो डिस्कवरीज और दिखाओ अपनी क्रिएटिविटी।